आज हम पढ़ेंगे logical operator में और operator के बारे में और में आप ये keyword भी use कर सकते हैं और ये symbol भी use कर सकते हैं ये table हमार पस बने हुई है employee की नाम से suppose हमार पस question है कि आप उन employees का data display कराओ जिन employee की city देली है या तो फिर उनकी salary 10,000 से जादा है और का मतलब है इन दोनों में से एक condition true होनी चाहिए one condition should be true let's see क्या लिखेंगे इसके लिए हम select star from employee where city equal to daily देली कोट्स में आएगा और salary greater than 10,000 तो इस condition में सबसे पहले हम city को देखेंगे city कुन कुन सी है one two दो एक अमित है और एक राम है जो देली में रहती है second condition क्या है 10,000 से greater है तो अमित की तो 10,000 से greater है बट राम की 10,000 से greater नहीं है बट इन दोनों में से एक condition true हो रही है वो देली से तो belong करता है तो इसका मतलब क्या है ये दोनों ही रोज डिस्प्ले हो जाएंगी तो और ओप्रेटर क्या कहता है और ओप्रेटर कहता है कि दो कंडिशन में से एक condition true होनी चाहिए अब इसमें ये फर्स कंडिशन देली की हो गई है सेकिंड कंडिशन चेक करते हैं क्या 10,000 से जादा सैलरी किस किस की है 10,000 से जादा सैलरी राम की है और विशाल की है प्रिती की है बट ये इन मुंबई में रहते हैं ये दोनों ये तो ठीक है बट ये दोनों मुंबई में रहते हैं तो क्या इनका डेटा भी डिस्प्ले हो यस, क्योंकि इन दोनों में से एक कंडिशन ट्रू हो ह running है अगर देली के वो देली के राम और अमित देली की से बिलोग कर रहे है लेकिन जो विशाल और पृती है इनकी लेकिन 10,000 से जादा है Сेल्री वो देली से बिलोंग नहीं कर रहे है लेकिन दोनों की salary 10,000 से जाद है तो दोनों ही conditions में से एक condition true हो रही है तो इस case में हमारे पास answers क्या आएंगा data किस तरी की से display होगा first अमित का होगा second ड्राम का होगा क्यों? क्योंकि ये देली में रहते है दोनों conditions में से इन्होंने एक true है third विशाल के आएगी वो मुंबई में रहता है वो देली में तो नहीं रहता है बट उसकी salary 10,000 से जादा है कितनी है उसकी salary 30,000 है fourth पृती पृती का भी सेम यही case है salary 10,000 से जादा है लेकिन रहती का है मुंबई में तो इस case में आपके पास यह details आएगी clear है तो और operator में दोनों condition true नहीं होनी चाहिए बट एक condition true होनी चाहिए इससे related कोई doubt हो तो please मुझे पूछ लेना comment करके और मेरे channel को subscribe भी कर लीजीगा thank you